So hey guys and welcome back to our channel. तो भाई आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ, अगर कोई बंदा यानी कि कोई ओनर Hatchback से SUV के ऊपर शिफ्ट करता है, ठीक है, तो उसके क्या क्या एक्सपीरियंस रहने वाले हैं। मतलब उसका जो अपना एक्सपीरियंस रहता है ना कि Hatchback से SUV पे ट्रांसफ़र करने के बाद उसे क्या क्या फीचर्स फ़ायदे में मिलते हैं और क्या क्या नुकसान लगता है, वो आज इस गाड़ी में और इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले स्टार्ट कर लेते हैं हम लुक से। तो लुक में एक सबसे पहले एक बहुत बेहतरीन चीज़ मिल जाती है Hatchback से SUV shift करने में कि आपको व्हील बेस बहुत ज़्यादा मिल जाता है इसके अंदर, SUV के अंदर। और गाइस व्हील बेस के बाद आ जाता है इसकी हेडलाइट सेटअप। जो हेडलाइट सेटअप है वो SUV में आपको थोड़ा सा डल मिलता है, ठीक है। अगर आप मतलब डल इन the sense मैं आपको कहता हूँ क्योंकि हम जब अंदर बैठते हैं तो हमें बोनेट कई गाड़ियों में विजिबल होता है SUV में और कई गाड़ियों में विजिबल नहीं होता। तो जिन गाड़ियों में विजिबल होता है उसमें हमें हेडलाइट की क्लियरेंस काफ़ी ज़्यादा सही तरीके से मिल जाती है, और जिन गाड़ियों में विजिबल नहीं होता उसमें हेडलाइट की क्लियरेंस थोड़ी कम हो जाती है, क्योंकि आपको बोनेट ही क्लियर नहीं दिखता तो आपको हेडलाइट लो लेवल पर दिखती ही नहीं है, बहुत ना के बराबर ही दिखने लगती है, ठीक है। और कई गाड़ियों में जो होता है हेलोजन बल्ब आते हैं या फिर येलो लाइट आती है, जो कि आजकल वाइट लाइट आ रही है। तो वाइट लाइट एक फिर भी डिफरेंट कलर हो गया तो वो आपको अच्छी तरीके से चमक जाती है, लेकिन अगर येलो लाइट हो गई तो येलो लाइट थोड़ी सी डल लगती है और सारी गाड़ियों में सेम आती है, तो आपको अपनी गाड़ी की हेडलाइट का अंदाज़ा लग ही नहीं पाता। ये थोड़ी सी एक मिसअंडरस्टैंडिंग रह जाती है लोगों को। और सबसे बात पहले हम कर लेते हैं इसकी टायरों की। और SUV लेने से पहले ना, मतलब SUV लेने में आपको एक ही चीज़ बेस्ट मिलती है कि जब आप टायर देखते हो ना अपने SUV गाड़ी के, तो भाई नॉर्मल 13 इंच के टायर में Hatchback में और 14, 15, 16 इंच के टायर में 3 इंच का अंतर तो आ ही जाता है। तो 3 इंच के अंतर में आपको एलॉय व्हील काफ़ी एक से एक देखने के लिए मिल जाते हैं और काफ़ी व्हील बेस बढ़ाने के बाद आपकी गाड़ी के लुक को भी इन्हेंस कर देते हैं। सो गाइज़ अगर हम बात कर लेते हैं SUV के रियर प्रोफाइल की, तो एज सच हमें रियर प्रोफाइल में इतना कुछ ज़्यादा डिफरेंस देखने के लिए नहीं मिलता अगर आप Hatchback से SUV में चेंज करोगे तो। बस थोड़ा सा ये है कि आपकी जो विजिबिलिटी होती है रियर व्यू की वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। और अगर आप लेते हो SUV, premium SUVs में कई फीचर आपको ये मिल जाता है, जैसे DRVM का फीचर मिल जाता है। DRVM का मतलब होता है driver rear view monitoring system, जो आपको SUV में एक देखने के लिए मिल जाता है, जिससे आपका जो रियर व्यू होता है पार्किंग करते समय आपको काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे सकता है आपके लिए। और साथ ही इसमें SUVs में अगर आप शिफ्ट करोगे या फिर प्रॉपर टॉप मॉडल हैचबैक्स लोगे तो उसमें आपको एक शार्प एंटीना मिल जाता है, जिसमें आपकी FM की जो फ्रीक्वेंसीज होती है ना वो काफ़ी अच्छी तरीके से एडजस्ट हो पाती हैं। तो सबसे पहले हम अंदर चलते हैं और अंदर से क्या क्या डिफरेंस देखने के लिए मिल जाता है आपको एक SUV के अंदर, वो चीज़ मैं आपको बता देता हूँ। अब सबसे पहले नॉर्मली मेरे को घर में क्या दिक्कत आई है मेरे घर वालों को, इसमें जो है ना देखो जैसे ये व्हील बेस थोड़ा सा ऊंचा है और थोड़ा सा ऊंचा होने के साथ साथ ना यहाँ पर क्या डिफरेंस है कि ये थोड़ा डीप भी है। तो कई मतलब जो नॉर्मल छोटे लोग होते हैं या फिर नॉर्मल अपने टाइप के लोग हो गए जो 5 फुट 6 इंच हैं या फिर 5.5 इंच के हैं, और जो घर में लेडीज़ हैं उन लेडीज़ों को उतरने में क्या दिक्कत होती है कि जब आप यहाँ से उतरते हो ठीक है। तो यहाँ से उतरते समय ना लोगों को दिक्कत होती है क्योंकि ये जो है ना काफ़ी ज़्यादा डीप में बैठ गया, लगभग आप देख सकते हो पूरा हाथ ही चला गया अंदर, तो ये काफ़ी ज़्यादा डीप हो गया। तो ये एक चीज़ दिक्कत आ जाती है आपको SUVs के अंदर। और दूसरी चीज़ क्या होती है कि कई सारी SUV जो होती हैं, जो प्रीमियम SUVs होती हैं, वो 4 सीटर होती हैं, जैसे सब 4 मीटर SUV जो हो गई, तो उसमें क्या होता है कि यहाँ पर छोटा सा हम्प है, ठीक है, तो उसमें यहाँ पर थोड़ी सी दिक्कत आ जाती है। अदरवाइज़ अगर आप बात करोगे इसकी सिटिंग पोजीशन की, तो सिटिंग पोजीशन इसमें काफ़ी अच्छी खासी दी जाती है, क्योंकि आप देख सकते हो इसमें बकेट फिट सीट दे रखी है पूरी अच्छी तरीके से। हालांकि मैंने अभी पिन्नी छुटाई नहीं है, तो ये देख सकते हो इसमें बकेट फिट सीट दे रखी है आपको, बहुत अच्छी तरीके से आप कुशन होकर बैठ जाते हो और 4 लोग बहुत कंफर्टेबली बैठ जाते हैं। बस एक नेगेटिव पॉइंट इसमें मेरे को ये लगा था कि यहाँ पर आपको आर्म रेस्ट नहीं दिया गया, अगर आर्म रेस्ट होता तो और बेहतर आपको कंफर्ट मिल जाता। तो अब जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर आपको अच्छी तरीके से पता चल रहा होगा कि अपना जो व्हील बेस है ना वो कितना अच्छा खासा इसमें व्हील बेस हमें देखने के लिए मिल जाता है। अब देख सकते हो आप इतनी ऊंचाई है तो बैठने में थोड़ी बहुत दिक्कत भाई लोगों को हो जाती है, ठीक है। ये देख लो, अगर पैर से नापोगे ना तो इतना यहाँ पर इतनी ऊंची है गाड़ी, ठीक है, ये चीज़ आप मेजर कर सकते हो। और सबसे पहले जो SUV की जो मेन दिक्कत है ना वो ये देखो, अब जैसे कि ये मेरे आंखों के सामने है और सीट की जो हाइट है ना वो मैंने बिल्कुल नीचे कर रखी है, ठीक है, क्योंकि SUV गाड़ी चलाने का मज़ा, अगर आपकी सब 4 मीटर SUV है तो आपको बिल्कुल सीट नीचे करके चलाने में ही मज़ा आता है, ठीक है। और अगर मैं सीट अपनी ऊंची करूँगा तो आपको बोनेट विजिबल होगा, लेकिन अगर मैं जिस हिसाब से सीट मैंने कर रखी है तो यहाँ पे आपको बोनेट विजिबल नहीं होता। एक तरीके से आपको अंदाजे में ही चलानी पड़ती है गाड़ी। तो SUV में ये जो डर होता है ना, इससे तो आपकी गाड़ियों में स्क्रैच लगने से बचती है, एक पॉजिटिव पॉइंट कह सकते हो। और इसे आप नेगेटिव पॉइंट में भी गिन सकते हो क्योंकि आपको आगे का बोनेट नहीं दिखता तो आपको आगे का अंदाज़ा नहीं लग पाता। और दूसरी चीज़ SUV में क्या होती है कि एक तो किंग वाली फील आती है रोड पर थोड़ी थोड़ी, ठीक है। हालांकि सब 4 मीटर SUV है तो इतनी प्रॉपर किंग वाली फील नहीं आएगी, लेकिन आपको किंग वाली फील आती है, ये एक प्लस पॉइंट है। और साथ में जो विजिबिलिटी है ना आपके व्यू की, आगे का जो व्यू है, अपनी विंडशील्ड का जो आगे का व्यू है वो आपको काफ़ी प्रॉपर मिल जाता है SUV के अंदर। और साथ ही जो इसके ORVM है आप देख सकते हो इतने वाइड हैं कि आपको प्रॉपर एंगल देखने के लिए मिल जाता है। अब जो बात कर रहा था मैं इसके IRVM की, अब IRVM में यहाँ पर आप देख सकते हो कि काफ़ी अच्छा खासा आपको व्यू मिल जाता है। साथ ही अगर मैं इसकी चाबी लगाता हूँ तो इसमें DRVM जो मैं आपको बता रहा था वो भी मैं इसमें आपको फीचर दिखाता हूँ कि DRVM होता क्या है। तो ये आपका DRVM है, जो आपकी जो रियर व्यू होता है वो उसे दिखा देता है बहुत आराम से और आपको गाड़ी चलाने में आसानी होती है ऑन हाईवे। और यहाँ पे आपके पार्किंग सेंसर्स के लिए दे रखा है, तो ये पता चल जाता है कि कितनी गाड़ी बच रही है और कितनी गाड़ी नहीं बच रही है। तो भाई एक नेगेटिव पॉइंट इसमें मेरे को ये लगा था SUV में Hatchback से शिफ्ट होने के बाद कि इसका जो स्टीयरिंग व्हील है ना वो काफ़ी ज़्यादा टाइट हो जाता है बंद होने के बाद। जैसे कि आप देख रहे हो मैं पूरी ताकत लगा रहा हूँ ना तब भी नहीं घूमता, ठीक है। तो ये एक नेगेटिव पॉइंट लगा। जो अपनी वैगन are का था भाई वो गाड़ी बंद हो जाए वो तब भी वो बहुत प्यार में घूम जाता था। अब आप ये कह सकते हो कि इसके टायर ज़्यादा चौड़े हैं, ठीक है, इस वजह से इसमें जो है ना हैंडल कट नहीं पाता गाड़ी बंद होने पर। और अगर आपकी गाड़ी ऑन है फिर तो भाई आप इसे एक उंगली से भी काट लो, फिर तो इतना स्मूथ हो जाएगा कि आपको वैगन are का स्टीयरिंग व्हील ऐसा लगता है कि जैसे अपने ट्रक का स्टीयरिंग व्हील हो। तो ये डिफरेंस में आपको देखने के लिए मिल जाता है। और साथ ही अगर आप Hatchback से SUV में शिफ्ट करोगे तो भाई कंफर्ट तो जाहिर सी बात है आपको बढ़ ही जाएगा, और बड़ा इंजन होगा तो पावर भी आपके लिए बढ़ जाएगी, ठीक है। और एक वीडियो मैं और बनाऊंगा इसमें, वो क्या वीडियो रहने वाली है कि जब मैंने अपनी venue चलाने के बाद जब मैंने अपनी वो चलाई थी वैगन are, तो मेरे को कैसा डिफरेंस देखने के लिए मिला था, तो वो वीडियो भी मैं आपके लिए ज़रूर लेकर आऊँगा कि उसमें मेरे को क्या डिफरेंस देखने के लिए मिला था। तो भाई इस वीडियो को इतना रखते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Take care and bye bye.